परते हैं अगली खबर की सियासत और स्कूली बच्चों की किताबों का जैसे चोली दामन का साथ हो गया है बदलती सरकारों के साथ स्कूली शिक्षा के पार्टिक्रम भी बदल जाते हैं ताजा विवाद विनायक दामोदर सावरकर के चैप्टर से जुड़ा हुआ है सावतकर से जुड़े तथियों में फेर बदल के बाद प्रदेश भर में बवाल खड़ा हो गया है देखे फर्स इंडिया की ये खास रेपॉर्ट सामाजिक विज्ञान की आएंगी नई किताबे ग्यारवी बारवी की राजनीती एतिहास की किताबे भी आएंगी नई राजस्तान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल के प्रदेश भर के गोदामों में पिछले सत्र की बड़ी संख्या में किताबे बड़ी है इस पाठे करम में भाजपा और आरेयस की नीतियों से जूड़ी सामगरी को बच्चों पर थोपा गया था नई सरकार ने कमेटी की सिफारिश मताबिक बदलाव कर दिया इसमें इतिहास और राजनितिक विज्ञान से जुड़े चैप्टर निशाने पर आए वहीं दस्वी की सामाजिक विज्ञान की नई किताब को लेकर बवाल मच गया विनायक दामोदर सावरकर के चैप्टर में लिखा की सावरकर ने जेल में कश्टों से परिशान होकर ब्रिडिस सरकार के समक्ष दया याचिकाए भेजी सावरकर भारत को हिंदू राष्टर के रूप में स्थापित करने की मुहिम चलाते रहे 1946 में पाकिस्तान निर्मान का उन्होंने जोड़दार विरोध किया वर्स्ट इंडिया के हाथ लगी इस किताब से अब सावरकर को पूर्वे महान बता रही पंक्तियां भी हटा दी गई है ऐसे राष्ट्रवक्त जिनका हिंदतों के साथ संबंध रहा है उनका हमेशा उपेक्षा करना और उसके विप्री उनका गलत इत्यास पढ़ाने की जो सोच रही है वास्तों में वही कारण बना कि अकबर महान के बाट को हटाने पर माराना प्रताब को महान कहने में इनको सं देशवास्यों के सरधा वीर्शावरकरची में है राष्ट भक्तों सुतनता शिनाने और देश्वक्तों का अपमान होगा तो हम सडकों पर निपने गें इस सरकार से काना चाहता हूं यह हमको कानून हात में लेने के लिए मजबूर न करें दरसल पूर्व भाजपास सरकार के राज में भी पाठ्टिक्रम में काफी फेर बदल किया गया था इसे पहले कॉंग्रिस सरकार में भी किताबों में आमूल चूल परिवर्तन किया गया था अब एक बार फिर किताबों में हुए बदलाव के बाद सियासत गर्मा गई है पूरे मामले पर सियासत देखी जा रही है और एक दूसरे पर आरोब प्रत्यारोब का दौर जारी है ग्यारवी बारवी की जो किताबे हैं उसमें फेर बदल की मांग की जा रही है और स्लेबर्स को लेकर जो संग्राम है वो छिड़ गया है राजनेतिक पार्टियां एक दूसरे पर आरोब प्रत्यारोब लगा रही है अब फिर से रुक करेंगे अपने सहयोगी का मदन कलाल हमारे साथ जुड़ गए है मदन आपके साथ क्योंकि शिक्षा मंत्री भी मौजूद है जरा उनसे बाचित कीजी क्योंकि इस पूरे मामले पर आप सियासत देखी जा रही है जी दिवे आज दिन भर सियासत गर्म रही है और इस वक्त शिक्षा मंत्री गोविन सिंग्डोटा सरा हमारे साथ में सर किताब को लेकर बवाल मच गया है किस तरह से सवरकर का चेप्टर में संसोधन किया गया इसके अलावा दूसरी जो इसकुली पाठे करम से जुड़ी किताबे उसमें संसोधन होने जा रहा है किस तरह से देखते हैं जिस तरह से बवाल मचा हुआ है पिछले पांस साल में बारतिय जनता पाठे की जब सरकार थी राजस्तान में तो उन्होंने अपनी एक राजनितिक विचारधारा को थौपने के लिए अलग-अलग तरीके से पाठे करम में संसोधन किये और वो इतिहास के विपरित किये बाहरती बाउन से जो परची आती थी उसके आधार पर वो शिक्षा उभाग में प्रियोग करते थे चाए वो साइकल के कलर की बात हो चाए हापेंड के कलर की बात हो चाए सावरकर के बारे में लिखना हो चाए अन्य कोई बाते हो जब सरकार हमारी आई तो शिक्षा विदों की समीती बनी पाठे करम में जो देखा गया कि क्या चीज ठीक है, क्या इतियास के विपरित है तो शिक्षाविद्व की कमेटी ने एक रिपोर्ट दी और उस रिपोर्ट में जो सावर करके लिए जो सही था, जो इतियास में था जो हमने पूरे देश ने समय समय पर पढ़ा बड़े बड़े जो लेखक ते हितियासकार थे उन्होंने जो लिखा और जिसके तथे मुझूद हैं इतियास के पन्नो में वो चीज उन्होंने जो अभी संसा की और वो पटे क्रम में सामिल हुआ सर प्रिटिस सरकार से उन्होंने याचना की सावर करने है इसके अलावा एक और संशोधन किया गया है जो पहले की किताब में लिखा था कि वो महान थे उस सब्द को उसी पूरी लाइन को डिलिट कर दिया गया है जो दया याचिका करें अंग्रेज जीओ को ये कहे मुझे आप माप कीजिए मैं आपके चरंड स्पस करता हूँ मैं आपकी मदद करूँगा आपकी साहिता करूँगा मेरे पर महरवानी कीजिए मुझे माप कीजिए तो वो कैसे किस परकार से महान हो सकते हैं जो चीज गलत थ अगर ऐसा ही था तो सन 147 से लेकर के अब तक राजस्तान के इतियास में कॉंग्रेज की सरकार भी रही है भरू सिंग जी की सरकार रही पहले भी वसंद्रा जी की सरकार रही तब क्यों नहीं लिखा गया ये देवनानी जी आने के बाद में ये सुपना आया क्या कि वीर, सा से लेकर के अर्शी मजूमदार हैं जो मैं समझता हूं भार सरकार ने संस्कृतिक विभाग ने जो पुस्तक लिखाई इसमें जो वर्नन है वोई वर्नन इसके अंदरा है कि क्या लागों की किताबे जो हैं अब रद्धी हो जाएंगी बहुत बहुत शुक्री आपका मदन हमाय से जुनने के लिए में जानकारी देने के लिए और खबरे भी और रहा है